नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप डी सीईटी में नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला सार्वजनिक कर दिया है। साथियों, आपको पता होगा कि लगातार पिछले महीने से ही हम आपको बता रहे हैं कि ग्रुप डी सीईटी में नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला लागू होगा, इसमें कोई दोहरा नहीं था। अब एचएसएससी ने फार्मूला सार्वजनिक कर दिया है। इस फॉर्मूले के ऊपर भी विस्तार से बात करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि साथियों हरियाणा की सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पर प्रोवाइड करवाई जाती है। तीस हज़ार भर्तियों के बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा जो ग्रुप डी का लिंक एक्टिव हुआ है उसके बारे में भी बात करेंगे। चलिए साथियों, अब इस फॉर्मूले की बात करें तो एचएसएससी जो फिलहाल जो फॉर्मूला सार्वजनिक किया है, आयोग ने मंगलवार को ये नोटिस जारी किया है। और इस नोटिस के बारे में हम आपको बता दें कि कल हमने वीडियो इसलिए नहीं बनाया था, किसी कारणवश बाहर गए हुए थे, नाइट को लेट आए हैं, लेकिन आप तक अपडेट ज़रूर हमने WhatsApp चैनल और Telegram Channel के ऊपर, चाहे नॉर्मलाइजेशन नोटिस हो या लिंक एक्टिव होना हो एग्जाम सिटी का, ये सबसे पहले आप तक जानकारी पहुंचाई है। नॉर्मलाइजेशन के लिए साथियों प्रोसेसर वही रहेगा जो प्रोसीजर जो एनटीए ने अडॉप्ट किया है। अब इस फार्मूले के ऊपर विस्तार से चर्चा तो साथियों दिन में करेंगे, दिन में इसके बारे में विस्तार से चर्चा होगी, उसके बाद ही आपको इसके फ़ायदे और नुकसान हैं वो बताए जाएंगे। इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूशन दिल्ली के senior professor, Indian Institute of Technology Delhi और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के सीनियर प्रोफेसरों के साथ लंबी चर्चा के बाद यह तरीके पर पहुंचे हैं। इसके अलावा ग्रुप डी रिजल्ट की बात करें तो साथियों जो सीएम साहब ने कहा था कि अगले दिन रिजल्ट जारी हो जाएगा, ऐसा तो नहीं हो सकता। लगभग कम से कम एक महीने का समय तो लगे ही लगेगा साथियों रिजल्ट जारी में होने में, कम से कम है ये समय तो, क्योंकि सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबरों की वेरिफिकेशन करनी ज़रूरी है, इसलिए रिजल्ट घोषित होने में देरी होगी। अब बात कर लेते हैं तीस हज़ार पदों की भर्तियों की। ये देखिए साथियों, दिसंबर के प्रथम सप्ताह में आयोजित होगी एसटेट की परीक्षाएं। दिसंबर के पहले सप्ताह में आयोजित होंगी। इन परीक्षाओं के आयोजन को लेकर सरकार ने हरी झंडी दे दी है। परीक्षाओं के आयोजन से जुड़ी फाइल को अधिकारियों ने मंजूरी दी। संभवतः दिसंबर के प्रथम सप्ताह यानी कि दो तीन दिसंबर को यह परीक्षा होगी। इन परीक्षाओं के बाद अध्यापक बनने के इच्छुक अभ्यर्थी हैं, वो भर्ती जो भी निकलेगी उसमें पात्र होंगे। दरअसल हरियाणा शिक्षा विभाग में अध्यापकों के करीब तीस हजार पद खाली हैं, जिन पर सरकार लंबे समय से अध्यापकों की भर्ती करना चाह रही है। तो साथियों फिर रोक कौन रहा है?
अगर सरकार भर्ती करना चाहती है तो रोक कौन रहा है? अब दिसंबर माह में एस टेट की परीक्षा के बाद पात्र अभ्यर्थी सरकार द्वारा भविष्य में जो भी भर्तियां निकलेंगी उनके लिए पात्र होंगे। यानी कि साथियों, ये तीस हज़ार जो खाली पड़े पद हैं इनके ऊपर एस टेट के बाद भर्ती हो सकती है। तो ये बड़ी अपडेट थी। इसके अलावा बात करें लिंक की, साथियों जो ग्रुप डी का लिंक एक्टिव हुआ है एग्जाम सिटी का, उस लिंक की इन्फॉर्मेशन हमने आप तक सबसे पहले पहुंचाई थी हमारे Telegram Channel और Watsapp Channel पर। अब इस लिंक में बड़ी प्रॉब्लम आ रही है साथियों, जो कैप्चा भरते हैं तो वो इनवैलिड बताता है, पिन इनवैलिड बताता है, वो टेक्निकल प्रॉब्लम है, दुरुस्त अभी तक नहीं हुई है। उम्मीद करते हैं जल्द ही दुरुस्त होगी, क्योंकि ये टेक्निकल समस्या सभी के साथ आ रही है और अभी तक किसी भी कैंडिडेट का एग्जाम सिटी नहीं दिखाया है। जैसे ही इससे रिलेटेड कोई और नया अपडेट आएगा वो भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। धैर्य रखिए, सबसे पहले खबर आपको आपकी विश्वसनीय चैनल पर ही मिलेंगी। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।